हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस lecture में Cell Phone Tower पे जो एंटीना लगे होते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। हम सभी ने देखा है कि हम लोग के घर के अराउंड मोबाइल फ़ोन के टावर्स रहते हैं, उस पर कई तरह के antennas रहते हैं। इस तरह का आपने अपने घर के आसपास देखा होगा जो टावर लगे होते हैं उस पर कुछ ये एंटीना लगे हैं, कुछ इस तरह के एंटीना लगे रहते हैं। और आपने ये भी देखा होगा कि अलग से भी फ़ोन के टावर्स रहते हैं, उस पर बहुत तरीके के एंटीना रहते हैं। तो इस lecture में हम बहुत ही बेसिक वे में हम देखेंगे कि उसमें कौन से एंटीना रहते हैं, उन antennas का पर्पस क्या होता है और कैसे हमारा फ़ोन जो है उसके थ्रू इस एंटीना के थ्रू कम्युनिकेट करता है। ओके, तो हम जानते हैं कि हमारा जो मोबाइल फ़ोन होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पे काम करता है, ई एम वेव्स। ठीक है, जब भी आप कोई भी टेक्स्ट मैसेज करते हो या फ़ोन लगाते हो, कोई भी कॉल करते हो, तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल होता है, इस तरीके का साइनोसॉइडल सिग्नल होता है। उसकी फ्रीक्वेंसी अलग-अलग हो सकती है कि अगर आप थ्री जी आप जी एस एम बैंड में कर रहे हो तो आपके उसकी nine hundred around megahertz frequency रहती है। अगर आप फोर जी यूज़ कर रहे हो तो उसकी अलग फ्रीक्वेंसी रहती है, सेवनटीन हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ के अराउंड फ्रीक्वेंसी रहती है। ठीक है, और भी इसी हिसाब से अगर आप फाइव जी आगे यूज़ करेंगे तो उसकी और अलग फ्रीक्वेंसीज रहती है, टू जी की अलग फ्रीक्वेंसीज रहती है। तो ये फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है कि जैसे भी आप जो कॉल या कोई भी फ़ोन लगाते हो या कोई भी मैसेज लगाते हैं तो वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल में कन्वर्ट हो जाता है। और मोबाइल फ़ोन में भी कुछ एक एंटेना लगे होते हैं, यहाँ पे कुछ antennas रहते हैं, वो antennas आपका ट्रांसमिट करते हैं सिग्नल को। तो, तो ये जो वेव्स हैं, ये वेव्स आपकी ट्रांसमिट हो गई है आपके मोबाइल फ़ोन के एंटेना के द्वारा। ठीक है, अब इसी के थ्रू आपका कम्युनिकेशन होगा। फिर ये जो वेव्स होती हैं, ये वेव्स आपका ये जो टावर होता है मोबाइल फ़ोन का, यहाँ पे आप देख रहे हो कई तरीके के टावर्स लगे हुए हैं, ये सारे टावर्स हैं। तो ये टावर से वो कम्युनिकेट करता है। सपोज़ आपका यहाँ पे जो मोबाइल फ़ोन है, ये सेल फ़ोन है आपका, सेल फ़ोन का एंटेना ये है, ये इसने ट्रांसमिट किया, ये ट्रांसमिट किया तो आपका ये टावर इसको रिसीव करेगा। फिर ये आपका जो किसी और से आपको कम्युनिकेट करना है, मान लीजिए आपका जो फ्रेंड है वो ये उसका मोबाइल फ़ोन ये है, ठीक है, तो वो कम्युनिकेट करेगा अपने नियर अबाउट टावर से। और फिर ये टावर टू टावर के बीच का भी ये कम्युनिकेशन होता है, वो भी वायरलेस कम्युनिकेशन है। वायरलेस कम्युनिकेशन भी हो सकता है, वायर्ड कम्युनिकेशन भी हो सकता है। टावर के टावर टू टावर यहाँ पे केबल भी कनेक्टेड हो सकती है, केबल कोएक्सियल केबल। ठीक है, तो कई तरीके के कम्युनिकेशन मीडियम्स हैं। तो टावर बेसिकली क्या है कि ये जो उसमें जो antennas लगे होते हैं वो मोबाइल फ़ोन्स से कनेक्ट करता है। फिर उसमें और कुछ एंटीना होते हैं वो जो जो टावर टू टावर के कनेक्शंस भी करते हैं। ओके, तो ये दो तरह के antennas होते हैं किसी भी एक मोबाइल फ़ोन के टावर में, उसके बारे में हम देखते हैं।
जो दो तरह के एंटीना होते हैं जो मोबाइल फ़ोन टावर पे, वो एक तो फ़र्स्ट टाइप तरह का एंटीना होता है, वो रेक्टेंगुलर एंटीना होता है और दूसरा एक सर्कुलर एंटीना रहता है। कोई भी आप टावर देखोगे, आपको उस पर दो तरीके के एंटीना दिखेंगे। ये जो एंटीना होते हैं आपके जो रेक्टेंगल फॉर्म में होते हैं, इसको रेक्टेंगुलर एंटीना बोलते हैं। इसका और भी बहुत सारे नाम है, वो अभी हम बताते हैं। और आप दूसरे टाइप का एंटीना आप जो देखोगे, ये सर्कुलर शेप में आपका दिखेगा यहाँ पे, ठीक है? यही दो बेसिकली तरीके के एंटीना होते हैं। आप किसी भी टावर पे देखो, यहाँ पे भी देखो एक सर्कुलर एंटीना लगा हुआ है यहाँ पे, ये सारे, और ये आपको छोटे छोटे दिख रहे हैं, ये रेक्टेंगुलर एंटीना दिख रहे हैं, ओके? यहाँ पे भी आप देखोगे ये देखो सर्कुलर एंटीना लगा हुआ, यहाँ पे कुछ कुछ रेक्टेंगुलर एंटीना, ये है रेक्टेंगुलर एंटीना और सर्कुलर एंटीना, ये दो तरह के एंटीना होते हैं। इस पे भी ये रेक्टेंगुलर एंटीना है, सर्कुलर एंटीना है, ओके। अब हमें देखना है कि रेक्टेंगुलर एंटीना के फंक्शंस क्या होते हैं और सर्कुलर एंटीना के फंक्शंस क्या होते हैं। देखिए रेक्टेंगुलर एंटीना के क्या फंक्शंस होते हैं, इसको सेक्टर एंटीना भी बोलते हैं। रेक्टेंगुलर एंटीना को आप हम सेक्टर एंटीना भी बोलते हैं, सेक्टर एंटीना भी बोलते हैं और पैनल एंटीना भी बोलते हैं, पैनल एंटीना, ये दो तरह के नाम होते हैं इसके। इसका बेसिकली पर्पस क्या होता है, मान लो आपका यहाँ पे मोबाइल फ़ोन है, आपका ये सेल फ़ोन है, ठीक है, ये सेल फ़ोन से कनेक्ट करता है। ये जो सेक्टर एंटीना है आपका, ये सेल फ़ोन से कनेक्शन के लिए है, ठीक है। ये जो रेक्टेंगल वाला एंटीना है ये आपका सेल फ़ोन से कनेक्ट होता है। जब भी आप कॉल वगैरह लगाओगे तो आपका नियर बाई टावर से कनेक्शन होता है। अब टावर का जो कौन सा एंटीना है वो जो आपके फ़ोन से कनेक्ट होता है वो ये वाले एंटीना होते हैं, रेक्टेंगुलर एंटीना होते हैं, ओके। ये रेक्टेंगुलर एंटीना को सेक्टर एंटीना बोलते हैं क्योंकि ये अलग अलग सेक्टर, देखिए ये एक सेक्टर है, ये 120 डिग्री का एरिया कवर कर जाएगा, ठीक है। फिर एक सेक्टर आपको ये दिखेगा, एक ये भी 120 डिग्री का कवरेज दे देता है। फिर एक सेक्टर आपको इधर दिख रहा है, ये भी 120 डिग्री का कवरेज देगा। इस तरह से 120, 120, 120 तो टोटल 360 डिग्री के अराउंड का कवरेज हो जाएगा। सपोज ये मान लीजिए आपका एक सर एरिया है, ठीक है, यहाँ पे आपका ये टावर लगा हुआ है, ठीक है। तो एक एंटेना जो रहेगा वो आपको 120 डिग्री का पूरा कवरेज दे देगा, दूसरा एंटेना भी 120 डिग्री का, तीसरा एंटीना भी 120 डिग्री का दे देगा। तो इस तीनों को मिला के आपका जो पूरा सर्कुलर एरिया है, आपका जो पूरा आपके जो कॉलोनी है या पूरा मोहल्ला है, वो आपका कनेक्ट हो सकता है हर एक मोबाइल फ़ोन के द्वारा, ठीक है। कोई भी सेक्टर एंटीना जब भी लगेगा वो भी आप देखोगे कि वो अलग अलग डायरेक्शन में लगा रहता है, ताकि वो सारा पूरे ओमनी डायरेक्शन मतलब कंप्लीट 360 डिग्री का कवरेज वो आप कवरेज दे सके, ठीक है। यहाँ पे भी आप देखोगे कि ये एंटीना इस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, इधर भी एंटीना पॉइंट कर रहा है और इस तरफ भी यहाँ पे भी एंटीना लगा है, वो इस डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है। तो तीनों डायरेक्शन में पॉइंट करके ये जो रेक्टेंगुलर एंटीना होते हैं वो वो कवरेज प्रोवाइड कर जाते हैं। तो रेक्टेंगुलर एंटीना मतलब क्या होता है कि जो आपका जो सेल फोन होता है वो डायरेक्टली रेक्टेंगुलर एंटीना से कम्युनिकेट करता है। आपको जो भी कॉल लगानी है, मैसेज करनी है, क्या जो भी है आपका डेटा वगैरह का काम है, वो सबसे पहले जो भी कम्युनिकेशन होगा टावर के थ्रू रेक्टेंगुलर एंटीना के थ्रू होगा। फिर हम देखते हैं रेक्टेंगुलर एंटीना, जैसे ये है रेक्टेंगुलर एंटीना, इस तरीके से टावर आपका रहता है, टावर्स के जो रॉड रहते हैं उस पर यहाँ पे ये टाइटन कर दिया जाता है, ठीक है। ये इधर उधर मूव भी कर सकता है, आगे पीछे भी मूव कर सकता है। अगर बहुत ऊपर आपका टावर है तो अगर उसको नीचे जो नियर बाई कवरेज यहाँ पे देना है तो दे सकता है, अगर इस एरिया में कवरेज भी देना है तो इस तरीके से इसकी सेटिंग जो होते हैं जो भी कंपनीज वाले लगाते हैं वो करते हैं। ये पैनल एंटीना भी इसको बोला जाता है, इसको panel antenna for cell phone tower. ये अलग अलग फ्रीक्वेंसीज हैं, जैसे कि ये थ्री जी के लिए अलग फ्रीक्वेंसीज हो गई, फोर जी एल टी के लिए अलग फ्रीक्वेंसी हो गई, ठीक है। और इसको सेक्टर एंटीना भी बोलते हैं क्योंकि ये सेक्टर वाइज कनेक्ट करता है। जैसे एक सेक्टर ये कनेक्ट कर दिया, फिर दूसरा सेक्टर ये हो गया, फिर ये तीसरा सेक्टर हो गया, तो सारे सेक्टर 120 120 डिग्री के जो सेक्टर्स होते हैं उसे कवर करके पूरा जो एरिया होता है, फुल एरिया, जो फुल सर्कुलर एरिया है वो कनेक्ट हो जाता है। इसको पैनल एंटीना ये बोला जाता है। तो बेसिकली क्या इंपॉर्टेंट क्या पॉइंट है यहाँ पे कि ये for the transmission and reception of signals between mobile phones and tower, phone और टावर के बीच जो भी कम्युनिकेशन होता है वो इस पैनल एंटीना या रेक्टेंगुलर एंटीना, जो सेक्टर एंटीना भी बोलते हैं, उसके थ्रू होता है। बट इस सेक्टर एंटीना के अंदर क्या होता है ये एक शॉर्ट में हम जान सकते हैं। यहाँ पे ये डायपोल्स की एरे रहती है, ठीक है। डायपोल एक सिंपल डायपोल एरे होता है। अगर सिंगल सिंगल डायपोल या डायपोल का रेडिएशन पैटर्न देखोगे तो ओमनी डायरेक्शनल पैटर्न रहता है, बट यहाँ पे ये जो एरे ऑफ डायपोल्स हो गए हैं, ठीक है, यहाँ पे एरे ऑफ डायपोल्स हो गए हैं, तो वो इस एरे जब भी एंटेना एरे होती है तो उसका हम एंटेना एरे जो होती है उसका हम रेडिएशन पैटर्न को भी हम अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं और किस डायरेक्शन में रेडिएशन पैटर्न वो रेडिएशन रेडिएट करेगा सिग्नल, ये सब हम सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से इसके अंदर होते हैं। ये ऊपर की वाइट जो है ये कवरिंग रहती है और अंदर यहाँ पे डायपोल्स लगे रहते हैं, ठीक है। ये देखिए रेडिएशन पैटर्न 120 डिग्री इधर है और 17 डिग्री ये एलिवेशन में एजिमुथ में इस तरीके से वो कवरेज देता है ये रेक्टेंगुलर एंटेना। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट एंटेना क्या होता है, वो सर्कुलर एंटेना रहता है, ठीक है। अब सर्कुलर एंटेना के बारे में हमें ये जानना है कि पहले तो हमने देखा कि मेरा हमारा मोबाइल फ़ोन है, फ़ोन है, ठीक है। ये हमारा मोबाइल फ़ोन जो भी है ये कनेक्ट करेगा टावर से, तो वो टावर से वो कनेक्ट करता है वो रेक्टेंगुलर एंटीना। यहाँ पे ये रेक्टेंगुलर एंटीना लगा है मान लीजिए, तो वो फ़ोन जो है हमारा इससे कनेक्ट होगा, रेक्टेंगुलर एंटीना से। बट जो टावर और टावर के बीच का कम्युनिकेशन होता है वो सर्कुलर एंटीना के थ्रू होता है। ये जो टावर है और एक टावर से बीच ये कम्युनिकेशन होगा, ये सर्कुलर एंटीना के बीच होगा। फिर से ये टावर से टावर के बीच जो कम्युनिकेशन है ये सर्कुलर एंटीना के बीच होता है, ठीक है। और फिर जो ये सर यहाँ पे एक जो आपका मोबाइल फ़ोन है इसको कनेक्ट करना रहता है, तो क्या होता है कि यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर एंटीना भी, जैसे ये रेक्टेंगुलर एंटीना लगा हुआ है, तो यहाँ से जो टावर टावर बीच के कम्युनिकेशन हो गया वो हो गया, फिर ये कनेक्ट हो जाता है अंदर से केबल के थ्रू, केबल के थ्रू रेक्टेंगुलर एंटीना से कनेक्टेड है, और ये जो रेक्टेंगुलर एंटीना है ये आपका मोबाइल फ़ोन से कनेक्टेड होगा। ओके, हम यहाँ पे देखते हैं ये हमारा फ़ोन है, ठीक है, ये हमारे फ़ोन को कॉल करनी है, तो फ़ोन जो टावर से कनेक्ट होगा वो रेक्टेंगुलर एंटीना, ये क्या चीज़ है, रेक्टेंगुलर एंटीना है, ठीक है, रेक्टेंगुलर एंटीना है। रेक्टेंगुलर एंटीना कनेक्ट किया, फिर रेक्टेंगुलर एंटीना केबल के द्वारा सर्कुलर एंटीना से कनेक्टेड है। यहाँ पे ये क्या चीज़ है, केबल है, ठीक है। फिर जो सर्कुलर एंटीना है दूसरे टावर से कनेक्ट करेगा, एक सर्कुलर एंटीना सर्कुलर एंटीना एक दो टावर के बीच के कनेक्शन से। फिर ये मान लो किसी और टावर पे भी कनेक्शन करना है तो यहाँ से टावर टू टावर का कनेक्शन ये बन जाता है, ठीक है। फिर टावर जब एक सर्कुलर एंटीना के है तो फिर यहाँ से सिग्नल ट्रांसमिट होकर फिर से रेक्टेंगुलर एंटीना के पास जाता है, फिर ये रेक्टेंगुलर एंटीना आपके मोबाइल फ़ोन को कवरेज देता है, ठीक है। कभी-कभी ये भी होता है कि यहाँ से जो रेक्टेंगुलर एंटीना से सिग्नल यहाँ पे नीचे केबल के थ्रू दो टावर्स भी कनेक्टेड रहते हैं, जब लॉन्ग डिस्टेंस या बहुत ज़्यादा लंबी डिस्टेंस होती है तो वो कोएक्सियल केबल भी लगे रहते हैं। लेकिन बेसिकली जो टावर टू टावर कम्युनिकेशन है इस, इसके लिए हम लिख सकते हैं tower to tower communication. Tower to tower communication के लिए हम सर्कुलर एंटीना यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं use for communication between the tower और बीटीएस। टावर को बीटीएस भी बोलता है, बे, बेस ट्रांसमिशन सब बे, बेस ट्रांस ट्रांसमीटर सब स्टेशन ये बोलते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट, ये लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन होता है। तभी हम यहाँ पे देखते हैं कि जो जो टावर यहाँ पे लगा रहता है आपका, ये टावर्स लगे हुए हैं इस तरीके से, मान लीजिए आपका ये टावर लगा हुआ है, तो टावर के जो सबसे ऊपर का जो एरिया रहता है यहाँ पे, उस पर आपके ये वाले सर्कुलर Antennas लगे रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपके जो लगे रहते हैं वो रेक्टेंगुलर Antennas अलग अलग लगे रहते हैं, थोड़ा सा नीचे की भी साइड जनरली यही रहता है ऐसा। तो ये क्या होता है कि ये लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन, मतलब जिसको अगर कम्युनिकेट करना है इस वाले सर्कुलर, तो इसको यहाँ पे लाइन ऑफ साइट देखनी चाहिए, ठीक है। ये लाइन ऑफ साइट, क्योंकि ये एक तरीके से पैराबोलिक डिश एंटीना ही होता है, ठीक है, पैराबोलिक Dish antenna, parabolic dish antenna रहता है और यहाँ से ये ऊपर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग लगी रहती है, ठीक है। तो ये लाइन ऑफ साइट जो कॉन्सेप्ट होता है उस पर ये यूज़ होता है। तो यहाँ पे इसलिए ये टॉप पे ये वाला एंटीना लगे लगे रहते हैं, ठीक है। बट आपके ये वाले जो रेक्टेंगुलर एंटीना है वो थोड़ा नीचे भी लग जाते हैं, क्योंकि उसको नीचे का भी कवरेज यहाँ पे फ़ोन एकदम नियर अबाउट है तो उसका भी कवरेज देना पड़ता है, तो इसलिए ये कहीं पे भी इसकी जगह बन सकती है। बट ये जो होते हैं आपके जो सर्कुलर एंटीना, जो पैराबोलिक डिश एंटीना होते हैं, वो टॉप पे लगे रहते हैं। ये line of sight communication, direct उसको लाइन ऑफ साइट देखनी चाहिए करता है, ठीक है। ओके, तो ये हमने इस lecture में देखा कि दो तरीके के एंटीना होते हैं, रेक्टेंगुलर और सर्कुलर एंटीना होते हैं। रेक्टेंगुलर एंटीना जो होते हैं वो मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट होते हैं और टावर टू टावर कम्युनिकेशन के लिए हम सर्कुलर एंटीना का यूज़ करते हैं। ओके।